दिली के त्रिलोक पूरी इलाके में मेट्रो ट्रैक के नीचे सड़क धस गई है जहां करीब 30 फीट से बड़ा गठा हो गया गरिमत रही कि कोई भी इसकी चपेट में नहीं आया पूर्वी दिल्ली के त्रीलोग पूरी इलाके में गुरुवार को बड़ा हासा होने से टल गया जब अचानक सडक धतने से करीब 30 वीट गहरा गठा बन गया सडक का ये हिस्सा काफी व्यस्त इलाका मना जाता है और इस रूट पर गाड़ियों की आवाजाही भी लगी रहती है गटना की तुरंद बाद इस्थानिय प्रशासन और पुलिस मौके पर पहुँच गई रहत और बचाओ कारिया शुरू कर दिया गया है प्रशासन ने सडक के इस हिस्से को पूरी तरह से बंद कर दिया है और आज-पास की इलाकों में ट्रैफिक को डाइवर्ट किया जा रहा है इस्थानिय लोगों का आरोप है कि कुर्जिनों से इस सडक पर दरारे देखी जा रही थी जिसके शिकायत कई बार की गई थी लेकिन कोई कारवाई नहीं की गई सडक धसने की वज़ा भूमिगत पानी का दिसाव बताया जा रहा है सडक की मरमत का काम जल से जल पूरा करने के निर्देश दिये गए है